वेलकम टू आलो फेव अब दे स्पेसल क्लास चाहे आप एसे सी सीजल की प्रिप्रेशन कर रहे हों सीपियो की शीचेसल की या म्टीस की कंपाउंड इंट्रेस्ट बहुत इंपोर्टेंट टोपिक है यह है कंपाउंड इंट्रेस्ट का पार्ट 6 इससे पहले मैंने पार्ट 1 से लेकर के पार्ट 5 तक अलड़ी प्रोवाइड कर चुका हूं और टोटल 50 कोशन कंप्लीट करा चुका हूं हम इस टॉपिक से टोटल 120 प्लस कोशन करने वाले हैं इस वीडियो में हम देखेंगे कोशन नंबर 51 से 60 तक के वीडियो सलोशन अगर आप मेरे चैनल पर पहली ब करा चुका हूं 35 वीडियो में परसेंटेज 344 कोशन कंप्लीट करा चुका हूं 25 वीडियो में प्रोफित और यह पूरी तरह से फिनीश हो चुका है आप इसको देखना चाहते हैं तो आप मेरे चैनल के प्लेलिस सेक्शन में जाएं वहाँ पे मैंने इसकी अच्छे से पू सकते हैं पूरा अच्छे से इसको इन सारे टोपिक को अच्छे से कभरब कर सकते हैं compound interest topic चल रहा है जिसमें हम 128 question कराने वाले हैं तो इस वीडियो में हम देखेंगे question number 51 to 60 के video solution चली question number 51 क्या कहा गया है the compound interest are as 6000 at 10% per annum for one and half year when the compound interest be compounded annually simple question है question principle दिया गया है 6000 रूपी रेट दिया गया है 10% per annum और जो time दिया गया है one and half year इसका मतलब क्या है कि one year complete है और दूसरा क्या है half year यानि अगर मैं बात करूं पहले साल तो 10% per annum एक साल का ब्याज कितना लगा 10% लेकिन यहां पर क्या है आधा साल ही है तो एक साल का 10% लग रहा था तो half year का कितना लगेगा 5% आधा तो चलो इसको हम basic method से करते हैं basic method के बाद मैं इसको आपको box method भी कराऊंगा पहले पहले principle कितना है 6000 किसी भी number का अगर आपको 10% चलो पहले 6000 का 10% लिकालना है तो 10 by 100 यानि कितना हो गया 600 यानि यह पहले साल का क्या हो गया compound interest first year का तो amount कितना बन गया 006 and 6 क्यों मैंने add किया क्योंकि amount क्या होता है principle plus interest ठीक है अब आगे बढ़ते हैं अब हमारे पास money 600 हो गया दूसरे साल की बात करें तो दूसरा साल पूरा complete नहीं था अगर दूसरा साल पूरा complete होता है 10% interest लगता लेकिन आधा साल है यानि 5% interest तो 6600 का 5% 5 by 100, 2,0 से 2,0 cancelled, 6,35, 6,35, 3,33, 330 यानि दूसरे साल जो compound interest half year का लगा दूसरे साल के half year का वो लगा 330 तो अब हमें यह नहीं कहा हमें कहा गया कि compound interest कितना लगेगा one and half year में तो compound interest total कितना हो जाएगा 600 यहाँ पे है और 330 यहाँ पे 600 प्लस 330 डैट मेंज 900 तीन सो sorry 930 रुपए क्या हो गया compound interest कौन सा answer match कर गया option number C is the right answer of this question ठीक है तो आपको question करने का पता चल गया कि किस तरह से करना है तो यह basic method था अब हम इसको box method से कर रहे हैं एक है box method से कैसे करेंगे आपको पता है principle कितना है 6000 6000 का 10% कितना हो जाएगा cancel यानि 600 यानि first and second first year second year क्या हो गया 600 आया 600 क्या interest simple interest 600 दूसरे साल का भी simple interest 600 दूसरे साल का interest 600 का 10% 600 का 10% लिकाल देता हूँ कितना हो जाएगा 60 अब देखे लेकिन first year किस हिसाब से लग रहा था 10% क्योंकि आधा साल ही यह नदूसरे साल में 5% के हिसाब से sow deux लेकिन हमने क्या लिकाला आए? 10% के हिसाब से लिकाला है. तो 5% के हिसाब से क्या होगा? आधा हाप कर दिया. याणि यह amount 600 ना होखर चके, कितना रहा गया? 300. और यह amount कितना रहा गया? 60 divided by 20, यानि 30. अब हमारा यह actual में हमारा क्या होगा? 600, 300, और 30. तो आप box method से भी आप जा सकती हुए question CPU 2008 में पूछा गया pre-k paper में, तो box method से भी जा सकते हैं और basic approach से भी question को बना सकते हैं, चली next question पर move करते हैं हम, देखें next question क्या कहा गया, question number 52, at a certain rate per annum, the simple interest on a sum of money for one year is 260 and the compound interest on a sum for two year is 540.80, the rate of interest per annum is, कहा गया है, देखें, simple interest, एक मिनट थोड़ा सा, simple interest first year का कितना है, 260, एक साल का simple interest, 260, लहीं compound interest में information दिया कि दो साल का कितना है, 540.80, रूप है, तो देखो, इसको हम बहुत तरीके से question को कर सकते हैं, कि किस तरह से, पहले हम box method पे आते हैं, देखें box method, box method, first year, second year, पहले साल का simple interest कितना है, 260, दूसरे साल में 2 box, क्योंकि compound interest box method मैं already discuss कर चुका हूँ, जो लोगों को नहीं समझ में आएगा box method, आप मेरी 70 days math course देखिएगा, वहाँ पे compound interest chapter मैंने complete करे हूँ, वहाँ पे box method आपो साल, दूसरे साल का simple interest क्या होता है, simple interest every year same होता है, 260, अब देखे, 260 हो गया, अब 2 साल का compound interest, यह पूरा का पूरा क्या होता है, compound interest, 2 साल का, 2 साल का compound interest, तो देखो, 2 साल का compound interest है कितना, 540.8, और 2 साल का, अगर मैं इन दोनों को add करूँ, यह होता है compound interest इनको add कर रहा हूँ तो 260 और 260 कितना हो गया 26 दूनी बाउन 520 यानि ये बाला जो ये जो blank है जो box इसमें क्या रहेगा 540.80 minus 520 यानि 0 to 20.80 हो जाएगा 20.80 क्यों क्योंकि ये पूरा का पूरा compound interest होता है आप जोड लो 26 26 520 और 20.80 यानि 540.80 हो गया compound interest दो साल का इसलिए हमने इसको यहाँ पे इस तरह से किया है अब देखे रियान से हमें rate of interest लिकालना है यहाँ से यहाँ पे कैसे होता यहाँ सका x percent rate लगा यानि 260 का x percent x by 100 और वो rate of interest बन कितना गया 20.80 जैसे ही 100 multiply होगा यह decimal हट जाएगा अब देखो 1,0 से 1,0 cancel यानि x की value क्या होगे 208 upon 26 अब मैं इसको कितनी बार में ले जाओ 8,6,48,8,2,16,4,20 यानि 8 times यानि x is equal to क्या होगे 8 percent तो rate of interest कितना होगे 8 percent कौन सा option match कर गया c is the right answer तो यह तो एक यह तरीका रहा दूसरा तरीका आप और भी कर सकते हो method 2 देखो method 2 कैसे कर सकते है simple interest एक साल का दिया गया है कितना 260 रूपए तो 2 साल का कितना हो जाएगा simple interest 2 साल का simple interest for 2 साल का 260 into 2 यानि कितना हो गया 520 रूपए 2 साल का compound interest दिया गया है compound interest केतना दे लगा है, पान्सो चालिस पॉइंट एट जीरो रूपय है ये SI simple interest 2 साल का और ये क्या है compound interest 2 साल का अब आगे आते हैं अब खुस सोचो इन दोनों में difference कितने का है difference है 5040.80 मढइनस 20.80 का difference है हमें rate of interest पर earn Lee कारना है तो difference इतने का है, एक साल का simple interest है कितना, 260 percentage में multiply करने के लिए ठीक है, तो यहाँ से मैं cancel करूँ, यहाँ से हटाऊंगा, तो 100 नीचे आएगा, cancel 10 से 10 cancel कितना हो गया, 208 upon 26, 8 times चला गया, rate of interest कितना हो गया, 8% तो यह भी एक तरीका है, आप यहाँ से भी कर सकते हो, और यह question SSC CGL tier 1 2008 के paper में पूछा गया था, pre के paper में 2008 में पूछा गया, CGL के paper, चले, next question पे move करते हैं, question number 53 पे आते हैं, देखिए question number 53 को कैसे बनाएंगे, the simple interest on a certain sum of money at 4% per annum for 2 year is 80, the compound interest on the same sum on the same period is, पहले देखिए हमारे पास क्या दिया गया है, यह चीज़ समझने वाली बात है, simple interest for 2 year in percentage में लिकूँ, एक साल का rate कितना है, 4%, तो 2 साल का कितना हो जागा, 4 into 2, यानि 8%, लेकिन compound interest 2 साल का लिकालना है, पहले साल rate कितना है, 4%, दूसरे साल भी कितना है, 4%, यह compound interest लिकालना है rate तो कैसे हम करते हैं, A plus B plus A into B upon 100, यह percentage, 4 और 4, 8, 8 plus 0.16, क्योंगि 16 by 100 points, यानि 8.16%, यह 2 साल का क्या हुआ, compound interest in percentage, और यह simple interest in percentage, आगे बढ़ते हैं, देखो ध्यान से, अब question हमारे पास दिया गया है, 2 साल का simple interest कितना है, 80 रूपीज, यानि यह 8% है, 2 साल का simple interest, तो 8% की value कितनी है, 80 रूपय के बराबर, तो 1% की value कितनी हो जाएगी, 10 रूपय के बराबर, तो हमसे पुछा क्या गया है, compound interest 2 साल का, compound interest कितना है, 8.16% की value क्या हो जाएगा compound interest दो साथ चलो कौन सा match कर गया 81.60 रुपए option D और यह question mains के paper में 2008 में पूछा गया था तो एक तो यह तरीका हो गया दूसरा तरीका आप ऐसे भी कर सकते हो दूसरा तरीका क्या है box method से बना सकते हो box method से कैसे कर सकते देखो simple interest दो साल का कितना है 80 तो एक साल का simple interest one year का कितना हो जाएगा 80 divided by two यानि 40 तो देखो compound interest बनाता हूँ first year second year पहले साल का simple interest 40 रुपए दूसरे साल भी कितना होगा simple interest 40 compound interest के लिए एक box अब देखे 40 का कितना 4% में लिकालना है तो 40 into 4 by 100 cancel यानि 16 by 10 यानि 1.6 तो हम ये पूरा का पूरा क्या होता है compound interest होता है तो compound interest कितना हो गया 40 40 80 80 plus 1.6 यानि कितना हो गया 81.6 रुपए तो आप बहुत तरीके से question को बना सकते हो मैंने आपको एक percentage method बताया था पहला method और दूसरा method box method तो आप दोनों तरीके से question number 54 पर आते हैं देखे question number 54 क्या कहा गया है the compound interest on a certain sum of money at 5% per annum for 2 year each 246 the simple interest on a same sum 3 year at 6% per annum each देखो इस question को हम बहुत अच्छे तरीके से कर सकते हैं सबसे पहला तरीका क्या है ओची में बताता हूं देखिए द्यान से compound interest rate of interest 5% पहले साल दूसरे साल भी 5% तो यहां पर मैं compound interest का rate लिकाल रहा हूं तो कैसे लिकालते हैं 5 plus 5 plus 5 into 5 upon 100 यानि कितना हो गया पांच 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 दस और 10.25% आ गया यह क्या है compound interest 2 year का और इसकी value दी गई है कितना 246 यानि 10.25% की value कितनी दी गई है 246 रूपए तो 1% की value कितनी हो जाएगी 246 upon 10.25 अब आगे बढ़ते हैं हमें क्या कहता simple interest on a certain same of money for 3 year at 6% तो simple interest 3 साल का कितना हो जाएगा 1 साल का 6% rate से तो 3 साल का 6 into 3 यानि 18% यही 18% की value चाहिए अगर 18% की value मिल जाएगी तो हमारा काम हो जाएगा तो 1% की value इतनी है तो 18% की value क्या हो जाएगी 246 upon 10.25 into 18 चलो मैं cancel करने वाला हूँ देखिए cancel किस तरह से करेंगे वो आपके उपर डिपेंड है कि cancel किस तरह से करते हैं मैं इस decimal को हटा हूँ तो उपर क्या हो जाएगा 100 चलो मैं 24, 25 से करूँ 25, 25 से 24, और 25 से काइं 25, 41 हो गया ये कितना बार में चला जाएगा? छे बार में ये छे बार में चला गया यानि कितना हो गया? अठार अच्छा के कितना होता है? 108 इंटू 4, अठार अच्छा का 108 इंटू 4, आठ चो के 32, तीन और 432 रुपए क्या हो गया? कौन सा मैच कर गया? option number D, और ये पेपर भी 2008 में, CGL के पेपर में, Pre के पेपर में आया हुआ question था, तो हम आसानी से question को कर सकते हैं चलिए, next question पे मूप करते हैं, question number 55 देखिए, क्या कहा गया है? कहा गया, the simple interest and compound interest compounded annually on a certain sense, sum of money with a given rate of interest period 2 year is इतना and इतना यानि हमारे पास एक चीज़ दिया गया है, कि simple interest 2 साल का कितना है? 900 और compound interest 2 साल का कितना है? 900 आगे बढ़ें, आगे बढ़ते हैं, क्या दिया गया है? the sum of money is, यानि principle find out करना है, हमें क्या find out करना है? principle, तो principle find out करना है, तो हम आसानी से कर सकते हैं, देखो द्यान से इस question को मैं अगर आपको बताऊं, तो simple तरीके से आप बना सकते हो, 2 साल का compound interest कितना, simple interest दिया गया है? 900 तो, एक साल का कितना हो जाएगा? 900 upon 2, 900 upon 2 कितना हो गया? 450 रुपे एक साल का compound interest कितना हो गया 450 रुपए अब देखो ध्यान से एक साल का compound interest 450 रुपए है दो साल के compound और compound interest और इसमें दोनों में difference कितना है सिर्फ 54 यानि 54 extra बढ़ा है interest तो rate of interest क्या होता है कितना interest बढ़ा 54 और एक साल का simple interest है कितना 450 percentage में करने के लिए क्या करें 100 से multiply बस हमारा question बन जाएगा चलिए आगे कैसे बनेगा देखिए र्यान से कि एक जिरो से एक जिरो कैंसिल नौपांच एक पैंतालिस नौच्छा के चोंवन पान से दो यानि rate of interest कितना हो गया 12% तो आपका क्या हो जाएगा सॉरी 12% एंसर नहीं होगा यह rate of interest कितना हो गया 12% अब हमें आगे आते हैं क्या हमें पूछा गया है हमें पूछा गया है क्या यहां पर पूछा गया sum of money principle पूछा गया है ना तो principle लिकाल देखो simple interest होता क्या है पी आर टी अपॉन हंडेड देखो देखो दियां से simple interest दो साल का कितना है 900 तो दो साल का 900 प्रिंस्पल पी है rate of interest कितना है 12 टाइम कितना लग रहा है दो साल का 2 अपॉन हंडेड चलो अब मैं कैंसिल करने जा रहा हूँ दो से 450 अगर मैं इसको काटूं 3 से तो 3 चो के 12 तीन से काटूं तो 15 तियां 45 चार से इसको काटूं तो 25 यानि principle कितना हो गया 1500 इंटू 25 तो पहले 1500 को 20 में multiply करूंगा तो 15 दूनी 3,000 प्लस 15 पंचे 75 यानि कि 3750 रुपए क्या हो गया principle option कौन सा match कर गया D is the right answer और यह question मेंस के paper 2008 में पूछा गया है CGL के paper में ठीक है तो I hope आपको यह समझ में आ गया होगा कि किस तरह से हमें करना है ठीक है चलिए देखिए Next question, question number 56 पे move करते हैं देखिए 56 क्या कहा गया है question ध्यान से देखते हैं The difference between the compound interest and simple interest on a certain sum of 3 for 3 year at a 5% per annum is 122 Then sum is, कहा गया है कि compound interest और simple interest के 3 साल का difference दिया गया है 122 Rate की हिसाब से लग रहा है 5% per annum एक साल का rate है 5% के हिसाब से चल रहा है Time दिया गया है 3 year तो हम क्या करते हैं box method apply करते हैं देखिए रियान से खुझ सोचो पहला चीज हमें principle 1 by n के form में 5% की value क्या है 1 by 20 यानि 1 by n के form में है तो principle मानने का तरीका बताया था न n पे जितने भी time लगा उसका power यानि कि n का cube n कितना है 20 20 का cube कितना हो गया principle 8,000 unit यानि principle हमारा 8,000 unit है तो 8,000 का कितना लिखाना है 20 पांच परसेंट 5 परसेंट का मतलब 1 by 20 यानि 24 के असी यानि 400 यानि तीन साल की बात किया first second third first year में एक box second year में दो box third year में तीन box तो पहले साल में कितना लगा interest 400 400 लगा दूसरे साल भी simple interest 400 लगेगा तीसरे साल भी 400 simple interest every year सेम होता है अब यहां पे 400 का कितना परसेंट लिकालना है 400 का 5% 400 का 5% का मतलब क्या 1 by 20 यानि 20 जैसे ही यह 20 लगा तो यह क्या होगा double होगा यह मैं बता चुका हूं 70 days math course देखोगे तो आपको पता चल जाएगा compound interest box method कैसे apply करना है थिर यहां पे भी अगर 20 का 5% 5% 1 by 20 यानि वह नहीं होनी अब हमारे पास देखें move करते हैं कैसे पूरा का पूरा क्या है यह पूरा का पूरा है compound interest और यह वाला पोर्षन क्या है simple interest तीन साल का compound interest था पूरा का पूरा और यह तीन साल का simple interest दोनों में difference कितना का आया सिर्फ यहीं वाला portion का चलो मैं color change करके दिखाऊं ताकि आप better understanding कर पाऊं डिफरेंस कितना आया सिर्फ यहीं वाला difference है तो 40, 20, 60 और 1 61 unit का difference आया मैं इसको erase कर रहा हूँ 61 unit का difference आया तो 61 unit दोनों में difference है और वो difference question में कितना दिया गया 1 to 2 रूपय के बराबर 122 रूपय के बराबर तो एक unit की value दो बार में cancel दो रूपय के बराबर हमसे पुछा गया sum यानि principle कितना है 8,000 unit 8,000 unit का क्या हो जागा 8,000 into 2 यानि क्या हो गया 16,000 रूपय क्या हो गया answer कौन सा match कर गया option number a is the right answer of this question तो इस तरह से हमने question को क्या कर लिया आसानी से box method के through हमने इसको solve कर लिया ठीक है question को आसानी से कर सकते है a certain sum of money इतना in two year and इतना in three year at the same rate of compound interest the compounded annually the rate of interest per annum each देखो सबसे पहले question कहा गया कि माल रज़ते है principle P है दो साल में कितना हो रहा है amount 2420 यह कहां से यहां तक यहां तक period क्या है two year फिर next क्या का ज़रा कि तीन साल में amount कितना हो जा रहा है two six six two यहां से यहां तक का period कितना है three year में हो रहा है तो हमसे question कहा गया rate of interest per annum बतलब यहां से यहां तक का period कितना होगा one year का क्योंकि दो साल का यहां से यहां तक है तीन साल का यहां से यहां तक है तो यह वाला period कितना होगा one year का one year में कितना interest बना यहां से बढ़कर के amount इतना हो गया क्योंकि एक साल का interest है ना rate of interest यह compound interest एक साल का है और हमें rate of interest भी per annum एक ही साल का लिकालना है इसलिए हम इसको apply कर रहे हैं otherwise नहीं कर पाते percentage में करने के लिए hundred से मैं एक zero से एक zero cancel two forty two forty cancel rate of interest कितना आ गया 10% per annum यहनि एक साल का rate of interest कितना है 10% तो option कौन सा match कर गया है D is the right answer of this question चली next question पे move करते हैं question number 58 देखे question number 58 पे आते हैं यह question seizure के paper में 2008 में पूछा गया है देखे question क्या कहा जा रहा है कमल took इतना as a loan along with interest is to be replied in two equal annual installment यह देखो installment का question आ गया if the rate of interest इतना compounded annually then the value of each installment compound interest का installment यानि किस्त वाला question है सबसे पहले इसका मतलब 12 सही इतना percent की value क्या होती है अगर मैं बात करूं तो साड़े 12% है इसको मैं लिख सकता हूँ साड़े 12% और साड़े 12% percentage पढ़ चुके किसकी value होती है तो देखो अगर मैं यहाँ पे आपको समझाना चाहूँगी किस तरह से question करेंगे यह है principle और यह है installment अगर principle 8 unit था तो अगर किस्त में देंगे तो एक unit बढ़ जाएगा क्योंकि एक unit का interest मिलेगा यानि कि no यह first year दूसरे साल बात करते हैं तो मैंने बताया दूसरे साल की बा कि instrument दूसरे साल का होगा तो 8 का square 9 का square करें तीसरे साल होता तो 8 का cube 9 का cube करते हैं चौत्हे साल होता तो 8 पे power4 9 पे power4 यहीं करते हैं चलो अब आगे बढ़ते हैं अब क्योंकि दोनों बोत दा case इंस्टॉल्मेट सेम है इंस्टॉल्मेंट क्या है सेम तो यहाँ पर पहले मे installment 9 है यहाँ पे 81 है सेम बनाने के लिए क्या करें 9 से multiply कर दें पहले वाले case में तो principal और interest क्या-क्या बन जाएगा देखो 99, 72, 81 64 और 81 वो दोनों साल installment सेम हो गया अब देखो दियान से हमारे पास उसने loan कितना लिया था 68-100 बताओ दोनों का principal मिला के 136 unit की value कितनी है 6, 8, 0 0 रुपए चलो अब मैं इसको एक unit की value कितनी हो जाएगी यह पांच बार में चला जाएगा तो 50 रुपए के बराबर है हमसे पूछा क्या गया है कि each installment each installment कितना है 81 unit 81 unit की value 81 into 50 यानि 0, 5, 8, 5, 4 4, 0, 5, 0 रुपए क्या हो गया है हर एक installment हो जाएगा option number C is the right answer CGL के paper में पूछा गया question है और आप आसानी से कर सकते हैं ऐसे question को चलिए next question पर move करते है question number 59 देखे question number 59 क्या कहा जार है ध्यान से देखेगा a sum of इतना was borrowed at इतना percent per annum compound interested and paid in cash two year in two equal annual installment what amount what was the amount of each installment ये भी वही installment का ही question है ये question भी CGL के pre के paper में 2008 में पूछा गया है देखे वहीं चीज़ है पहले मैं इसका fraction value लिका लो 8 सही 3 upon 4 का percentage इसका fraction value लिका लो तो 8 के 32 और 3 35 upon 4 percent percent का मतलब क्या होता है divide by 100 35 into 100 चलो 5 से काटू तो 5 साथ ये 35 पान से काटू तो बीस पांचे सो यानि कितना होगा है 7 by 40 7 by 40 का मतलब क्या है 2 साल का instrument है यानि पहले साल और दूसरे साल तो principal अगर 40 है तो interest बना किस पे उस पे 7 unit का यानि principal और amount principal अगर 40 है तो interest कितना बना 7 add हो गया यानि 47, 47 सोरी 24 के 80 होगा यहाँ पे 80 होगा 20 into 4, 80 यानि 7 by 80 80 unit principal है 80 unit principal है तो क्या 7 unit बढ़ जाता है installment में यानि installment में कितना देगा बना 87 है आगे बढ़ते हैं अब देखिए द्यान से दूसरे साल क्या दूसरे साल मैंने बताया था कि इसका square करते हैं 80 का square हो जाएगा और 87 का square हो जाएगा अब square multiply करने आना चाहिए 81 का square मैं यहाँ पे हटा रहा हूँ 81 का square कैसे लिग देंगे 6400 लिग देंगा आसानी से और 87 का square करना है तो आप अपने coding कर सकते हैं मैं करता हूँ 7 का square 9 7 साथे 49 4 कैरी 8 साथे 56 56 इंटू 4 अगर आप multiply करो गया आएगा तो 7 5 6 9 आ जाएगा ठीक है बहुत तरीका है करने का 87 का square करना है तो ऐसे कर लेते हैं 7 का square 9 कैरी 4 8 साथे 56 56 इंटू 2 56 इंटू 2 कितना हो गया 6 2 12 5 2 10 11 11 114 16 कैरी कितना हो गया 11 8 का square 64 64 में 11 जोड़ूँगा तो कितना हो 4 1 5 6 1 7 तो आगया 75 69 75 69 यह आप square किस तरह से करते हो यह आपके उपर depend है कि आपने जहां से पढ़ा है वहाँ पे आपको square किस तरह से सिखाया गया है करने का नहीं समझ में आता तो आप मेरे एक fast math calculation की series मैंने 4 वीडियों बनाई थी वहाँ से देख सकते है तो यह कितना हो जगा क्योंगि मैंने बताया था कि पहले साल दूसरे साल square करते हैं इसका अब देखो ध्यान से यह आपको पता होना चाहिए कि क्या है installment दो साल का same है यहाँ पर 87 यहाँ पर यह है same बनाने के लिए क्या करेंगे 87 से multiply करेंगे क्यों क्योंकि यह 87 का ही तो square था चलो multiply कर दें तो principle और यह क्या हो गया amount first and second multiply करूँगा 87 का 80 में तो multiply fast करते हैं 8 साथे 56 8 हटाई 64 और पांच पांच आर नो 5 9 6 0 आ जाएगा हमारा 5 9 6 0 sorry 6 हो जाएगा ना 8 साथे 8 9 64 ठीक है तो 6 9 6 0 आ गया दूसरे केस में तो यह 75 6 9 आ गया दूसरे वाले में यह 64 100 है और यह उतना ही है 75 6 9 अब देखे द्यान से principle कितना था दो साल का इतना रुपए लिया गया था यानि यहां पर कितना हो जाएगा 0 6 9 4 13 और 6 6 12 एक 13 यानि इतना यूनिट बताओ 13 6 0 इतना यूनिट की वैलू question में कितना दिया गया उतना ही दिया गया है 13 360 रुपए यानि एक यूनिट की वैलू कितना हो जाएगा एक रुपए के बराबर होगा एक यूनिट की वैलू एक रुपए तो installment कितना है each installment 75 6 9 unit की वैलू क्या हो जाएगी 75 6 9 रुपए एंसर आ जाएगा 75 6 9 कौन सा है option number B is the right answer of this question तो इस तरह से हमने क्या किया हमने question को आसानी से कर लिए installment का question था same था same as previous था only for data change था थोड़ा सा calculated calculated नहीं बोल सकते हैं क्योंकि आप math के student हो तो आपको calculation करने आना चाहिए next question पे move करते है question number 60 देखिए क्या कहा गया है question number 60 कहा गया है a loan इतना at 5% per annum compound interest is to be repaid into equal installment at the end of every year find the each installment देखो वहीं चीज़ है installment का ही question है rate of interest कितना है 5% per annum 5% per annum का मतलब क्या 5% की value 1 by 20 यानि principle अगर 20 है तो amount installment कितना हो जागा एक unit बढ़ जाएगा यानि 21 देना पड़ेगा यानि किस्त अगर 20 unit normal है तो किस्त उसको 21 दूसरे साल में क्या होता है 20 का square 400 और 21 का square 441 लेकिन हर एक installment क्या है क्या है same है ना हर एक installment क्या है और 2 equal installment देना पड़ेगा फर्स्ट इंस्टॉल्मेंट सेकेंड सेम बनाने के लिए क्या करें 21 से multiply करते हैं उपर तो चलो principle और यह क्या होगा installment कितना होगा 21 into 2 42 420 और यह क्या होगा 441 400 और यह कितना होगा आपका आगया हर एक installment सेम है पहले साल का भी installment सेम है दूसरे साल का भी installment सेम है क्योंकि 2 equal installment की बात किया गया था चले अब आगे बढ़ते है principle add करो 2 साल का first and second तो कितना होगा 0 to 820 820 unit की value question में कितना दिया गया है 123 00 यहीं दिया गया है अब एक unit की value लिका ले देखो दियान से एक unit की value तो यह cancel हो गया 82 into 1 81 82 into 5 15 बार में चला गया इतना रूपय हो गया अब हमें लिकालना क्या है एक installment 441 unit की value 441 unit की value 441 into 15 अब पूरा multiply मत करने चलो आप exam में क्या करो देखो पहला चीछ देखो unit digit देखो unit digit 1, 6, 5 है तो unit digit इसका कितना होगा 5 into 1 करोगे last में तो 5 आएगा ही आएगा last में 5 किसमें है सिर्फ एक option में है तो option number B is the right answer of this question आप पूरा multiply करके लिकालोगे भी तो आएगा 6615 तो आप unit digit क्योंकि number system आप पढ़े हुए हो तो unit digit का यूज करना भी सीको और ये question CPO के paper में 2009 में पूछा गया था तो इस तरह से हमने क्या कि आप 51 से 60 तक के question जिसमें आपको CGL के भी question थे CPO के भी question थे pre और mens दोनों के question थे CHSL के भी चोटे-चोटे question आए हुए थे तकी मेरे paid course है अगर आप join करना चाहते हो join कर सकते हो अगर आपको reasoning में problem आती है तो आप इस course को join कर सकते हो CGL, CPO, CHSL, MTS सारे exam को कबरब करते हुए course design किया गया है इसमें आपको 100 plus video lectures मिलेंगे verbal और non-verbal दोनों section मिलेंगे PDF notes भी मिलेगा और PDF practice question भी मिलेगा और यह जो series है यह bilingual है यानि Hindi और English both language में है तो आप यहाँ से कबरब कर सकते हो science course है science course की फी है 499 यह especially CGL, CPO, CHSL, MTS को तो कबर करेगा ही RRB, NTPC के जो लोग preparation कर रहे हैं उनके लिए सबसे ज़्यादा helpful होने वाला है क्यों क्योंकि RRB, NTPC के exam में आपको 40 question GKGS के पूछे जाते हैं जिसमें से 10 से 12 question science के होंगे तो आप यहाँ से कबरब कर सकते हैं इसमें आपको 100 plus video lectures मिलेंगे physics, chemistry, biology तीनों आपको concept wise मिलेगा जिस topics के आपको PDF notes की need होगी मतलब मेरे recording उसमें notes देना है तो आपकी notes भी मिलेगे PDF practice question भी जिस topics का मेरे को लगेगा देना है वो दूँगा और यह क्या है bilingual session है Hindi, as well as English both language में है तो आप यहाँ से 10 से 12 question के लिए आप यहाँ से easily cover up कर सकते है चलिए अब बात आती है आपने जानगे course के बाद pay कैसे करना है तो आपके पास 3-4 option में दे रहा हूँ आप उसके थूप pay कर सकते हो patium apps के थूप pay कर सकते है यहाँ पे मेरा patium apps number give एन है google page apps के थूप pay कर सकते है यहाँ पे मेरा google page apps number give एन है phone pay apps के थूप pay कर सकते है यहाँ पे मेरा phone pay apps number भी give एन है और अगर आप account number के थूप pay करना चाते है तो यहाँ पे मेरा account number भी give एन है आप यहाँ के थूप pay आउट कर सकते है pay करने के बाद आपको course कैसे मिलेगा उस link के थुरू आप जिस भी course के लिए access किये हैं उसको आप access करना start कर दोगी अगर आप चाहते हैं कि और upcoming वीडियो आए तो आप वीडियो को like कर सकते हैं लेकिन genuine अगर आपको help मिले तो definitely आप share कीजिए ताकि other लोगों को भी पता चले और telegram channel पर join नहीं है तो क्या करें इस वीडियो के comments box में आपको link मिल जाएगा वहाँ से आप join हो सकते हैं thank you, bye, मिलते हैं next session में